हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपका दोस्त Sanat Kumar Kushwaha properties IP extension Patparganj से। और जैसे कि मंडे है और मंडे हम देते हैं अपने पिछले सप्ताह आए हुए comments के जवाब, तो बने रहें वीडियो के लास्ट तक। और ये चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में हम आ, कुछ और चीज़ों पे डिस्कस कर लेंगे comments स्टार्ट करने से पहले। अक्सर लोगों की जो है क्वेरीज होती है और हमारे पास हर एरिया से, सिर्फ दिल्ली से नहीं दिल्ली के बाहर से भी लोगों के कॉल आते हैं। तो ip extension के बारे में नॉर्मली लोग पूछते हैं, तो मैं सबसे पहले ये बता देना चाहूँगा कि उन्नीस सौ नवासी नब्बे के आसपास की अलॉटमेंट है। ये एरिया लगभग पूरे तीस साल अपने कर रहा है, तीस साल कुछ इकतीस बत्तीस साल की भी पुरानी सोसाइटीज़ हैं। और इतनी पुरानी होने के बाद भी जो सोसाइटीज़ हैं वेल डेवलपमेंट है, क्योंकि ये कोऑपरेटिव ग्रुप हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, डिपार्टमेंटल सोसाइटियाँ हैं, लोगों ने खुद खड़े होकर बनाया हुआ है, फ्री होल्ड प्रॉपर्टियाँ हैं। आप किसी भी बैंक से नब्बे परसेंट तक लोन ले सकते हैं यदि आपको इतना चाहिए तो, नहीं तो अस्सी परसेंट तो नॉर्मली मिल ही जाता है। बाकी अक्सर लोगों द्वारा ये पूछा जाता है कि भैया इतनी सारी पुरानी सोसाइटीज़ हैं, इनका क्या होगा, कैसा होगा। इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाए हुए हैं, आप हम डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, आप वो भी एक बारी देख सकते हैं। बाकी गेटेड सोसाइटियाँ हैं, आप 24 घंटे गेट पे आपको जो है सिक्योरिटी गार्ड मिलेगा। इस सोसाइटी के अंदर, इस एरिया के अंदर पावर कट बिल्कुल नहीं है। विशेष परिस्थितियों में जब मेंटेनेंस का काम चल रहा होता है तभी पावर कट होता है। पानी 24 घंटे मिलेगा। बड़े बड़े पार्क हैं सोसाइटीज़ के अंदर, पार्किंग की कोई दिक्कत नहीं है। वेल डेवलप एरिया है, एन एच ट्वेंटी फोर के साथ कनेक्ट है। आप नोएडा जाना चाहें, वैशाली जाना चाहें या दिल्ली की तरफ जाना चाहें तो इजली आप जा सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पर जो मिलने वाली सुविधाएं हैं, आप खुद समझ सकते हैं कि तीस साल में इस एरिया को पूरी तरीके से चीज़ों ने वेल डेवलप कर लिया है। तो आप जब भी विजिट करना चाहें आप कॉल कर लिए, कोई क्वेरीज है आप हमसे बात कर सकते हैं। तो बने रहें वीडियो के लास्ट तक। ये एक दिन पुराना हमारे पास जो है ए, सबसे पहला जो comments आया है वो बबली बीच जी का है, जो आठ घंटे पहले उन्होंने अभी करेंटली किया हुआ है। और हमारा एक फ्लैट का हमने एक वीडियो दिया था अभी, टू बी एच के फ्लैट, दो बेडरूम फ्लैट फॉर बिक्री। तो इन्होंने प्राइस पूछा हुआ है। बबली बीच जी नमस्कार। और इसका प्राइस हमने वीडियो में जो है दिया हुआ था, आपने ध्यान नहीं दिया होगा या आपने पूरा वीडियो नहीं देखा होगा। वीडियो के लास्ट में इसमें हमने जो है प्राइस के बारे में बात करी थी। ये पंचानबे लाख रुपए की डील है। शुभम अपार्टमेंट के अंदर है, फर्स्ट फ्लोर पे है, फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है। आ, इसकी जो बालकनी है बड़ी, वो पैराडाइज अपार्टमेंट की तरफ फोकस करती है, तो व्यू जो पूरा है वो पैराडाइज का मिलता है। और इस बालकनी पे लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे के आसपास तक की धूप होती है सुबह से। सोसाइटी वेल मेंटेन्ड है। सोसाइटी के अंदर तीन बेडरूम के फ्लैट भी हैं, दो बेडरूम के भी फ्लैट हैं और एल आई जी के भी आठ फ्लैट हैं। सोसाइटी के बैक साइड में बड़ा डी डी ए का पार्क है, जो कि ए वी बी पब्लिक स्कूल के सामने अग्रवाल टावर को कनेक्ट करती है।
आप पीछे की तरफ टहलने के लिए भी जा सकते हैं। हालांकि सोसाइटी के अंदर भी अपने जो है कि बड़े पार्क हैं, दो एक बड़ा पार्क है, दो छोटे छोटे पार्क हैं, चिल्ड्रन पार्क बने हुए हैं। एन एच ट्वेंटी फोर के पैरेलल सोसाइटीज़ है, सोसाइटीज़ के अंदर वो सारी फैसिलिटीज़ हैं जिनकी अपने को आवश्यकता होती है, स्विमिंग पूल को छोड़ के। स्विम के इस सोसाइटी कंपाउंड के अंदर ये जिम भी है। आ, तो इस तरीके से ये सोसाइटी है और यदि आपको रिक्वायरमेंट है तो आप अब आ सकते हैं, चाबी पड़ी है, दिखवा देंगे। बबली जी बहुत बहुत धन्यवाद। अगला comments जो है हमारा वो है शावन एच नाम से है और इन्होंने आठ बार क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है। मैं नहीं समझ पाया कि ये क्या जानना चाह रहे हैं। तो सावन एच डी अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो कृपा करके आप दोबारा से जो है कि अपना डिटेल्स में दीजिए। और इन्होंने एच मार्क दिया हुआ है। एक सोसाइटी है ताज अपार्टमेंट जो गाजीपुर लाइट के बिल्कुल बराबर में है, एट फ्लोर्स की सोसाइटी है, एक सौ उन्नीस सॉरी एक सौ अठारह स्क्वायर मीटर प्लिंथ एरिया का ये तीन बेडरूम का शानदार फ्लैट है और ये सोसाइटी कंडीशन का फ्लैट है जिसपे इन्होंने क्वेश्चन मार्क किए हुए हैं। यदि रिक्वायरमेंट है तो आप हमसे बात कर सकते हैं। फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, रेडी टू शिफ्ट है। यहाँ पर हमारे पास तीन चार इन्वेंट्रीज अवेलेबल हैं, चौथा फ्लोर भी है, छठा फ्लोर भी है। एक आठवें फ्लोर का फ्लैट था वो निकल गया है। और जो रेट आएंगे एवरेज वहाँ पे लगभग 25 से 35 लाख रुपए के बीच के आसपास का रेट है। बाकी यदि आपको कोई चीज़ पसंद आएगी तो फिर वो डिपेंड करता है मीटिंग पे कि आपकी और ऑनर के साथ क्या डील होगी, प्रयास हमारा रहेगा। तो श्रावण जी उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे अपनी जो क्वेरीज है वो आठ बार क्वेश्चन मार्क लगाने के बजाय लिख के दे देंगे तो शायद मैं समझ पाऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद जी। ये प्रतीक सक्सेना जी हैं, please cover स्कार्डी green N H twenty four Ghaziabad. Prateek Saxena ji बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें कुछ एडवाइस दिया हुआ है, हम इस चीज़ पे चर्चा करेंगे। वैसे मैं पिछले 18 साल से I P extension के अंदर ही डील कर रहा हूँ और I P extension के बाहर मैं नहीं करता, फिर भी मैं कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। अगला comments आया है ये कमल कुमार जी का है, सर 80 लाख रुपए में क्या बात बन सकती है? और इन्होंने जो है दो बेडरूम फ्लैट patparganj delhi में, मैंने एक सोसाइटी है मैत्री अपार्टमेंट, इसमें 900 स्क्वायर फीट का फ्लैट है, corner three side open, corner three side open, सुबह से शाम तक की घूमती हुई सूरज है, सूरज की रोशनी है, ड्राइंग अलग है, डाइनिंग अलग है, फुल साइज़ के दो कमरे हैं और एक फुल साइज़ का टॉयलेट और बाथरूम अलग है, बाथरूम अलग है, टॉयलेट अलग है। इस तरीके से इसका लेआउट है। और पीछे की तरफ जो है जो सेकंड बेडरूम है उसमें पीछे की तरफ छः बाई लगभग साढ़े दस का जो है स्टोर भी मिलता है। तो इस तरीके से ये फ्लैट है और ये 95 लाख रुपए के आसपास की डील है। तो भैया ये 80 लाख रुपए में बिल्कुल नहीं मिल पाएगी और ऑप्शन अपने पास हैं, आप आ जाना दिखवा देंगे। कमल जी धन्यवाद। ये तीन दिन पहले एक जो है comments आया हुआ है मधु वर्मा जी का, प्राइस क्या है उसी वाले फ्लैट का जिसकी अभी मैं जिक्र कर रहा था, मैत्री अपार्टमेंट में ground floor flat, ground, ground floor के फ्लैट के लिए। तो ये फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, कॉर्नर की ये सोसाइटी है, चंदर विहार को फेस करती हुई। इस फ्लैट के अंदर दो बेडरूम और तीन बेडरूम, दो बेडरूम के दो साइज़ के फ्लैट हैं, एक 900 स्क्वायर फीट और एक लगभग आपका आएगा 800 स्क्वायर फीट का। तो आपने पूछा है प्राइस, मैंने comments कर दिया था, ये 95 लाख रुपए का फ्लैट है और चाबी पड़ी हुई है, आप आके देख सकते हैं। मधु वर्मा जी धन्यवाद। अगला जो comments आया है वो ज्योति कौर जी का है, रेंट क्या होता है अपार्टमेंट में, और इन्होंने जो भी comments किया है सेम प्रॉपर्टीज़ के लिए इन्होंने किया हुआ है दो बेडरूम का, जो मैत्री अपार्टमेंट के अंदर है ग्राउंड फ्लोर पे, और जिसके लिए अभी मैंने दो लोगों के लिए जवाब दिया हुआ है। तो उन्होंने रेंट की चूँकि बात करी हुई है, रेंट क्या होता है अपार्टमेंट में। मैडम अगर आप दो बेडरूम का फ्लैट लेते हैं तो दो बेडरूम का जो यहाँ पर रेंट है लगभग सत्रह हज़ार रुपये से स्टार्ट है, लेकिन सत्रह हज़ार रुपये का जो फ्लैट आएगा वो सीढ़ियों से थर्ड फ्लोर का होगा। वही सत्रह हज़ार रुपये वाला फ्लैट यदि आप नीचे की तरफ हटाते हैं तो अठारह से बाईस हज़ार रुपये हो जाएगा। साथ में जो है सोसाइटी का मेंटेनेंस भी होता है, और मेंटेनेंस की जो कीमत है वो मंथली आपको देनी होती है। उस मंथली मेंटेनेंस के अंदर आपको सिक्योरिटी गार्ड, सोसाइटी का जो मैनेजमेंट का अन्य खर्चा है, जैसे कि कॉमन एरिया की साफ़ सफाई, लाइट्स, पार्किंग और भी चीज़ें होती हैं, वो उसी में इंक्लूड होती हैं। तो लगभग आप मान के चलो एवरेज फ्लैट अठारह से बाईस हज़ार रुपये प्लस जो है मेंटेनेंस, जो कि लगभग दो हज़ार रुपये से पच्चीस सौ रुपये हो सकती है। ये तो दो बेडरूम की बात करी हमने, उसके बाद तीन बेडरूम भी हैं, चार बेडरूम भी हैं। यदि आपको रिक्वायरमेंट है तो नंबर हमने दिए हुए हैं, आप हमें comments भी कर सकते हैं। ज्योति कौर जी धन्यवाद। अगला जो comments है ये सूरज छेत्री जी का है, और इन्होंने जो है कि तीन दिन पहले हमें comments किया हुआ है। हमारा जो है एक वीडियो था नील मत्था लखनऊ के लिए, और इन्होंने पूछा है अभी सेल में है या बिक गया। सूरज जी आप हमें कॉल कर लीजिएगा, चीज़ें अवेलेबल हैं, ये भी अवेलेबल हैं और भी प्रॉपर्टी आसपास अवेलेबल हैं, क्योंकि जब आप आओगे तो एक प्रॉपर्टी से तो काम बनता नहीं, और यूट्यूब पे दिखाई हुई चीज़ों पे जो है आ, आ, सारी चीज़ें नहीं बनती हैं। एक बारी फिजिकली विजिट करो, हम दिखवाते हैं। तो अभी अवेलेबल है, आप बात कर लीजिएगा, दिखा देंगे। सूरज जी धन्यवाद। दिव्या मैशवाल, ये दिव्या मैशवाल जी ने जो है एक तीन बेडरूम का जो है ये जो है कि ये है तीन three B H K store room near Balco market with lift power backup ready to shift. ऐसे ही स्पेस के फ्लैट फॉर सेल अवेलेबल होते हैं क्या IP extension सोसाइटीज़ के अंदर?
दिव्या महेशवानी जी, मैं आपको बता देना चाहूँगा कि ip extension के अंदर अगर आप फ्लैट लेना चाह रहे हो तो यहाँ पर तीन बेडरूम की फ्लैट की अगर हम बात करें तो 87 स्क्वायर मीटर प्लिंथ एरिया, जिसमें बालकनी की हम बात नहीं करेंगे, से स्टार्ट होके और ये लगभग आप मान के चलिएगा एक सौ उनचास पचास स्क्वायर मीटर तक के फ्लैट हैं। तो जो एक सौ उनचास पचास मीटर के फ्लैट आ रहे हैं वो चार बेडरूम के डुप्लेक्स भी हो सकते हैं और चार बेडरूम का फ्लैट भी हो सकता है। नहीं तो बेसिकली फ्लैट एक सौ सत्ताईस एक सौ अट्ठाईस मीटर के आसपास के हैं, इससे बड़े फ्लैट यहाँ पे नहीं है। फोर स्टोरी के अंदर अगर आप लेते हैं तो अट्ठानबे निन्यानवे मीटर के फ्लैट हैं, जो कि 116 सोसाइटीज़ में लगभग लगभग 80 परसेंट की अपनी गिनती रखते हैं। तो यहाँ कोई इससे बड़े फ्लैट नहीं है। यदि इतने बड़े फ्लैट से अपना काम चलता है तो आप आ जाइए, मोस्ट वेलकम, हम आपको दिखवा देंगे। धन्यवाद। और ये जो है चार दिन पहले एक टेलीकॉम गुरु संजीव वारसने जी हैं, ये हमारे अच्छे जो है दोस्त भी हैं और इनको हमने कुछ प्रॉपर्टियां भी पहले परचेज़ कराई हुई हैं। तो इन्होंने जो है कि हमारे हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होने पे जो है कि शुभकामनाएं दी हैं। तो संजीव जी बहुत बहुत धन्यवाद। अगला comments दिव्या वैसवानी जी का ही है, इन्होंने प्राइस पूछा हुआ है, तीन bedroom sale in IP extension. एक सेकेंड मैं इस वीडियो को देख लेता हूँ। ip extension की जो रिक्वायरमेंट है वो नॉर्मली आसपास के लोगों की ही होती है, क्योंकि बाहर के लोग जब भी आते हैं तो उनकी बहुत सारी चीज़ें होती हैं और उनको वो समझ भी नहीं पाते हैं इस तरीके से।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपका दोस्त Sanat Kumar Kushwaha properties IP extension Patparganj से, और आज आपके लिए ये जो वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। यदि आप ip extension पर
दिव्या वैसवानी जी ने जो अभी एक ये प्राइस प्लीज़ पूछा हुआ है इस प्रॉपर्टी का, इसी एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए की प्रॉपर्टी की वैल्यू है। फ्लैट बिक बिक चुका है, ये प्रॉपर्टी सेल आउट हो चुकी है और ये कृपाल अपार्टमेंट में फर्स्ट फ्लोर का फ्लैट था, अभी ये प्रॉपर्टी अवेलेबल नहीं है। दूसरी प्रॉपर्टियां इस तरीके की मिल सकती हैं, यदि आपको रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कांटेक्ट कर लें, डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दिए हैं। धन्यवाद। छः दिन पहले ये शंकर मिश्रा जी हैं, इन्होंने जो है comments किया हुआ है, प्राइस क्या है और दो बेडरूम फ्लैट बिक्री दिल्ली। एक बार इस वीडियो को भी मैं देख लेता हूँ। शंकर मिश्रा जी जो है दो बेडरूम, मैं अभी सिर्फ दो बेडरूम के फ्लैट की बात करता हूँ।
हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपका दोस्त Sanat Kumar Kushwaha properties IP extension.
तो शंकर मिश्रा जी ये जो फ्लैट है ये मैत्री अपार्टमेंट का ही आपने जो है जो अभी बात हो रही थी हमारी उस पर आपने जो है डाली हुई है अपनी comments. और ये 900 स्क्वायर फीट का फ्लैट है, कॉर्नर थ्री साइड ओपन है, सुबह से शाम तक की धूप है, फ्री होल्ड है, मार्केट वैल्यू का अस्सी परसेंट आपको लोन मिल जाएगा और इसका प्राइस जो है पंचानबे लाख रुपए सेलर की तरफ से रखा गया है। चाबी पड़ी है, आप आ जाएं देख लें, मोस्ट वेलकम.
उसके बाद जो है अगला comments है बीना वर्मा जी का। बीना वर्मा जी रेगुलरली हमारे वीडियो देखते हैं, हमें इनकी कॉल भी आती है, हमें comments भी करते हैं। इन्होंने अभी इनके तीन जो है कि लगातार comments आ रखे हैं। एरिया कितना है, थ्री बी एच के सेल, ठीक है। आ, और छः दिन पहले इन्होंने, छः दिन पहले के ही हैं इन्होंने। प्रॉपर्टी अवेलेबल है क्या, I P extension Patparganj पूर्वी दिल्ली, ठीक है। और ये एरिया कितना है ये भी मैंने देख लिया है। बीना जी आपने तीन comments किए हुए हैं। पहला जो comments आपका आया है आकाश भारती अपार्टमेंट में फर्स्ट फ्लोर का तीन बेडरूम का फ्लैट है, जो बहुत पुराना मेरा वीडियो है और वो प्रॉपर्टी सेल आउट चुकी है। और इसका आपने एरिया पूछा है, इसका 98 99 मीटर स्क्वायर मीटर के आसपास इसका प्लिंथ एरिया है, जो कि 1200 स्क्वायर फीट के आसपास इसका कवर्ड एरिया कवर्ड एरिया बनता है। कवर्ड नहीं, उसका बिल्टअप एरिया बनता है दीवारों को मिला के। उसके बाद जो है अगला भी आपने पूछा है एरिया कितना है, ये ये जो अगला comments आपने किया हुआ है ये बंदना अपार्टमेंट के अंदर है, सेकंड फ्लोर का फ्लैट। आपने कई बारी बात करी है, आने के लिए आप आए भी नहीं, फ्लैट अभी भी अवेलेबल है, आप आ जाइए देख लीजिएगा। और ये भी वही अट्ठानवे निन्यानवे मीटर का एरिया है, लगभग बारह सौ square feet covered area built up area है इसका। अगला फिर आपने किया हुआ है इसी वाले फ्लैट्स के लिए प्रॉपर्टी अवेलेबल है क्या, प्रॉपर्टी अभी भी अवेलेबल है, आप आ जाइए देख लीजिएगा। आप जहाँ रह रहे हैं वहाँ से बिल्कुल पास की सोसाइटी है, चाबी होती है, आप सुबह जल्दी या शाम को थोड़ा लेट भी इस प्रॉपर्टी को देख सकते हैं। Thank you. तो इस तरीके से एक हफ्ते के अंदर, छः दिन के अंदर जो हमारे पास प्रॉपर्टीज़ आई हुई हैं, कुछ इस तरीके से प्रॉपर्टीज़ के जो comments आए हुए हैं कुछ इस तरीके से हैं। हमने अपने अनुभवों को ध्यान में रखते हुए, आपके comments को ध्यान में रखते हुए हमने जो है रिप्लाई देने की कोशिश करी हुई है। तो आशा करता हूँ आपको संतुष्टि मिली होगी। फिर भी अगर आप संतुष्ट नहीं हैं तो आप कमेंट करिए और हमें बताइए कि हम और क्या कर सकते हैं, किस तरीके के वीडियो आपके लिए ला सकते हैं इस तरीके से। बाकी वीडियो चूँकि ख़त्म होने वाला है तो कुछ एक चीज़ें हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। जब भी आप कोई प्रॉपर्टी परचेज करते हैं तो वहाँ कई सारी चीज़ों की जो है इशूज़ आते हैं। सबसे पहला इशूज़ यही आता है कि अपनी जो प्रॉपर्टी परचेजिंग की जो कैपेसिटी होती है, कई बारी पूरे पूरे साल की, किसी की पूरी ज़िंदगी की होती है। तो बहुत ध्यान से हमने जो है सर्वे करना होता है, प्रॉपर्टी देखनी होती है, क्योंकि किसी भी अथॉरिटी की प्रॉपर्टी अगर आप लेते हैं तो वो तो वेरीफाइड है गवर्नमेंट की तरफ से भी, लेकिन अगर वो अथॉरिटी की प्रॉपर्टी नहीं है और आप परचेस करने जा रहे हैं तो गवर्नमेंट का मास्टर प्लान उसके बाद क्या कह रहा है ये आप ज़रूर देख लें। क्योंकि अगर बिना मास्टर प्लान देखे हुए आपने प्रॉपर्टियाँ ली, जैसे कि अभी करंटली चल रहा है जेवर एयरपोर्ट के आसपास, वहाँ कुछ थोड़ी से जो है इन्वेस्टर्स की सब तरफ से भी प्रॉब्लम हुई है, कुछ गवर्नमेंट की जो अथॉरिटीज़ हैं उनकी तरफ से भी प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। और अथॉरिटी कभी नहीं कहती कि भैया आप रजिस्ट्री कराने आए हो, इस एरिया की रजिस्ट्री मत करो।
आप रजिस्ट्री करिए, घर जाइए, पोजीशन लीजिए, बाद में जब दिक्कत होगी कोई तो वही गवर्नमेंट जिसने आपको जो है कि पेपर रजिस्टर्ड करके दिए हुए हैं, वही आपको बोलेंगे कि सर जो है प्रॉब्लम है, वो आपको नोटिस भेज देंगे। तो आप अपना सर्वे अच्छे से करें, देखें और तभी किसी डील को फाइनल करें। उसके लिए एक्सपर्ट की राय अवश्य लें, सतर्क रहें, सावधान रहें। और यदि हमारे वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें। बहुत।